ठीक है तो आप लोग एकदम टेंशन फ्री होकर जाएँ पेपर देने के लिए, है ना? अच्छा बोलने में तो लगता है कि टेंशन फ्री होकर जाएँ। मतलब ठीक है, टेंशन होगी, लेकिन फ्री होने का मतलब ये है कि यार टेंशन मतलब ऐसा ना लें कि यार पेपर ही मतलब डिसाइड करेगा आपका करियर। देखो, हम लोग पहले से ये बोलते हुए आ रहे हैं कि भाई पेपर से आपका भविष्य निर्धारित नहीं होता है है ना? पेपर बस एक पार्ट है लाइफ का, उसको आपको देना है और पेपर देकर आप आराम से चिल करो एक दो दिन, है ना? फिर उसके बाद सोचना कि क्या करना है। तो सबसे पहले जो आपने इतने सालों से तैयारी की, भाई दो साल से तो आप लगे होंगे एकदम तैयारी करने के लिए। कई बच्चे तो उसके पहले भी लगे होंगे, कई लोगों ने ट्वेल्थ में स्टार्ट किया होगा, कई लोगों ने ड्रॉप लिया होगा। तो आप लोगों को मतलब बिल्कुल ये नहीं सोचना है कि यार पेपर कैसा आएगा, कोई टफ ना आ जाए, क्योंकि डर लगता है इस टाइम पे। हम लोग भी पेपर जब देने जा रहे थे तब मैं अपना खुद का ही बताता हूँ कि भाई मैं तो मुझे मेरी सबसे ज़्यादा हालत खराब पता है कब हुई थी? जब एग्जाम सेंटर के बाहर मैंने इतनी भीड़ देखी। मतलब अपने को नहीं पता था ना, पहले एक ही पेपर होता था, ऐसे दो दो अटेम्प्ट तो होते नहीं थे। अब तो आप लोग थोड़े से ट्रेन हो चुके हो दिमाग से कि इतने लोग दिखेंगे तुम्हें। तो मतलब बड़ा डर लगता था, एक ही बार पेपर होना है, वही फ़र्स्ट और आखिरी वही है <laughs> है ना? तो देख के तो हमारी तो हालत खराब हो गई थी, इतने लोग बैठे हैं। तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं देना, आपको बस एक सीट चाहिए। आपको तो एक ही चाहिए ना, बाकी सब लोग अपने लिए लड़ रहे हैं। तो आपको तो अपने ऊपर ध्यान रखना है कि मुझे एक सीट चाहिए और ना मैं इधर देखूँगा ना उधर। मैंने जो पढ़ा है, जो रिवाइज किया है, अच्छे से मैं करके जा रहा हूँ या करके जा रही हूँ, और मैं एग्जाम में जाके जो भी मुझे आएगा मैं अच्छे तरीके से परफॉर्म करूँगा या करूँगी, ठीक है? जो भी आए, मतलब देखो एग्जाम का टेम्परामेंट बहुत जरूरी है। कई बच्चे बहुत तैयारी करते हैं, बहुत तैयारी, और बढ़िया अभी उनके नंबर बहुत अच्छे आ रहे होंगे, लेकिन उनमें से कुछ बच्चे अपना पेपर खराब करके आ जाते हैं। क्यों? क्योंकि डर जाते हैं आखिरी मोमेंट में कोई सवाल ऐसा उठा लेते हैं वो कि मतलब वो सच में ही ना बनाने के लिए दिया गया था। भाई एग्जामिनर पेपर सेट करता है तो यार देखो सारे के सारे सवाल आसान तो डालेगा नहीं, नहीं तो भाई मार्क्स में कितना कंपटीशन होगा। तो कुछ ना कुछ सवाल ऐसे डाले ही जाते हैं जो आपको ना बनाने के लिए दिए जाते हैं, या फिर आप थोड़ा मेहनत करोगे, थोड़ा रगड़ोगे, थोड़ा सोचोगे, थोड़ा एक्स्ट्रा सोचना, मतलब आपको दिमाग लगाना पड़ेगा उसको बनाने के लिए। तो इतना दिमाग उस पर्टिकुलर सवाल में ना लगाने की बजाय आप छोटे छोटे सवाल कर लो यार। कई सवाल ऐसे आते हैं कि आप एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व कर सकते हो। चार ऑप्शन आपके सामने होंगे, आपने सवाल पढ़ा, एक दो ऑप्शन तो आप यूँ ही एलिमिनेट कर देते हो कि यार ये तो बिल्कुल ही नहीं होना यार, ये तो शकल से ही लग रहा है कि नहीं होगा, है ना। तो ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, एग्जाम को एग्जाम के तरीके से देना है, ठीक है। एग्जाम का टेम्परामेंट आपके अंदर होना चाहिए कि यार अगर सवाल मुझसे नहीं बन रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि मुझसे पूरे पेपर में सवाल नहीं बनेगा। एक आध नहीं बना, दो नहीं बने, तीन नहीं बने, लेकिन मैं आगे आने वाले समय में, मतलब आगे आप और क्वेश्चंस देखोगे तो वो बन जाएँगे आपसे, ठीक है, अच्छे से अगर आप पढ़ के जा रहे हो तो। मेरी तरफ से सभी लोगों को बेस्ट ऑफ लक है, आप लोग एकदम बढ़िया तरीके से पेपर दे के आओ, है ना, अच्छे तरीके से पेपर दे के आओ, और जाने मतलब पेपर जब देकर घर आओगे तो किसी से कोई बात नहीं करनी, आराम से चिल करो, ठीक है। अपनी जो भी हॉबी है, पेपर देके जब आओगे एक दो दिन उसी में लगाओ, जो, जो चीज़ आपको पसंद है वो करो, ठीक है, ठीक है। आपको कोई टेंशन नहीं लेनी कि यार पेपर ऐसा आ गया तो देखो पेपर तो बदल नहीं दोगे तुम, पेपर देने के बाद तो बदल नहीं दोगे ना, पेपर हो गया आप वो, उसके बारे में जबरदस्ती डिस्कस करके फिर ये हो गया वो हो गया, यार ये तो तूने इसमें ऐसा कर दिया, कुछ नहीं दे दिया, खत्म होगा, देखेंगे, ठीक है, रिजल्ट आएगा तब देख लेंगे, ठीक। चलें फिर, तो मेरी तरफ से सभी लोगों को बेस्ट ऑफ लक, बढ़िया तरीके से पेपर दे के आओ, है ना। जाते जाते दो लाइनें आपके लिए सुना देते हैं। उठ जाओ अब बंधु मेरे, उठ जाओ अब बंधु मेरे, आखिर किस दिन जागोगे।
उठ जाओ अब बंधु मेरे, आखिर किस दिन जागोगे? भाग रहे हो मेहनत से मेहनत से कब तक भागोगे? तो ये लाइनें आप ध्यान रखें और ऐसा नहीं कि ये पेपर फाइनल है, इसके आगे आपको और भी मेहनत करनी है। पूरी ज़िंदगी में संघर्ष है भाई। तो ये पार्ट ऑफ़ लाइफ है, करते रहना है आपको और आगे बढ़ते जाना है, ठीक है? मिलते हैं बेटा फिर कभी, तब तक के लिए ओके बाय।